आराधना प्रभु चाहते या चाहते। अब पढ़ो यूहन्ना चार का तेईस, ये सब वचन है। प्रभु क्या चाहते हैं?
परंतु वह समय आता है, वरन अब भी है, जिससे सच्चे भक्त
हम्म, आता है, अभी भी है। हम्म, सच्चे भक्त
पिता की आराधना
पिता की आराधना
आत्मा और सच्चाई से करेंगे, क्योंकि पिता अपने लिए ऐसे ही आराधकों को ढूंढता है।
हम्म, ढूंढता है, ढूंढता या आपको ढूंढता। Mahima AG Church वाला को परमपिता ढूंढता है। किस लिए? सच्चाई आराधना, आत्मा से आराधना, सच्चाई से आराधना, आत्मा से भी आराधना करूँगा, आत्मा से भी प्रार्थना करूँगा, सच्चाई से भी प्रार्थना करूँगा, सच्चे दिल से आराधना, हम्म, प्रेमी दिल से आराधना। गाना गाते ना फादर, प्रेमी दिल से आराधना, प्रेमी मन से आराधना, पवित्र दिल से आराधना, प्रेमी मन से आराधना, आराधना वो आराधना, खुदावंद यीशु की आराधना। देखो जितने भी सेवक लोग हैं, पर्सनल लाइफ में आप देखोगे वो लोग प्रभु के लिए आराधक बनते हैं, प्रार्थना सीखते हैं, प्रेज एंड वर्शिप सीखते हैं, पर्सनल लाइफ में प्रभु का आराधना करते हैं। सेवकाई का अर्थ क्या है, लोगों को क्या करना चाहिए, प्रभु के साथ जोड़ना है, वो लोगों को प्रभु का आराधक बनाना। निर्गमन नौ का तेरह पढ़ना, निर्गमन नौ का तेरह, क्या वहाँ पर प्रभु जी कहते हैं इसराइली जनता को क्यों छुड़ाना चाहते हैं? छोड़ करके वापस शैतान की सेवा करने के लिए नहीं, मेरे जनता को जाने दो।
फिर फिर यहोवा ने मूसा से कहा,
हम्म, मूसा से कहा, निर्गमन नौ का तेरह वही पढ़ रहा है ना। हम्म, हम्म,
सवेरे उठकर फिरौन के सामने खड़ा हो।
हम्म। सुबह सुबह चला जाओ ब्रश करने से पहले। हम्म,
और उससे कह, इब-, इब्रियों का परमेश्वर यहोवा इस प्रकार कहता है, मेरी प्रजा के लोगों को जाने दे
उसे कहो, हम्म, हम्म, कहता है, हम्म, जाने दे, हम्म,
कि वे मेरी उपासना करें।
मेरी उपासना करें। देखो, पापों से छुड़ाया, पवित्र बनाया, हमको अपने लहू से धो करके प्रिय पुत्र के राज्य में लेकर आया, ताकि हम उसका आराधना करेंगे, उसको सेवा, सेवा तो बाद में, हाँ, सेवा का पहला पार्ट आराधना, उसको सेवा, सर्विस टू गॉड फर्स्ट, उसके बाद सर्विस फॉर प्रभु का aaradhana Karo, गीत गावो, भजन गावो, धन्यवाद करो, स्तुति करो, आराधना करो।